दबाव भी बन रहा है और वो है केमिकल स्पेस। कई सारे स्टॉक्स हैं जो हम देख रहे हैं, लेकिन स्टोरी प्रकाश के पास जो ये है वो ये है कि सरकार केमिकल और petrochemical sector के लिए PLI scheme जल्द ला सकती है। इस पर इंडस्ट्री क्या कुछ प्रिपेयर कर रही है, एक बार प्रकाश से समझ लेते हैं।
देखिए, सरकार chemicals and petrochemical sector के लिए PLI scheme लाने जा रही है। इसकी चर्चा की शुरुआत भी हो गई है। वित्त मंत्री ने इसको स्पष्ट किया है और साथ ही साथ इंडस्ट्री को भी इस बात के निर्देश दिए हैं कि किस तरह के इंसेंटिव्स की उन्हें ज़रूरत है, किस तरह के सपोर्ट की ज़रूरत है सरकार की तरफ से, उसकी जो एक डिटेल्स रूपरेखा है आ, वो सरकार को सौंपे और उसके बाद इस मसले पर आगे की चर्चा जो है वो की जाएगी। जैसा कि आपको पता है कि सरकार अलग अलग सेक्टर्स में PLI scheme की घोषणा ला रही है और केमिकल सेक्टर के लिए PLI scheme की मांग काफ़ी समय से की जा रही थी। जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से बेसिक chemicals के लिए PLI scheme की घोषणा की जाएगी और ख़ासकर कई इंडस्ट्री, चाहे वो एग्रो chemicals हो, petrochemicals हो, फार्मा एपीआई इंडस्ट्रीज हो, जहां पर बेसिक केमिकल का इस्तेमाल हो रहा है, उसके लिए PLI scheme की घोषणा सरकार करना चाहती है और उस पर चर्चा भी चल रही है। सूत्र हमें इस बात की भी जानकारी दे रहे हैं कि ministry of chemicals and fertiliser में इस मसले पर चर्चा पहले से चल रही है। इंडस्ट्री ने कुछ प्रजेंटेशन भी दिए हैं, उस पर चर्चा भी की गई है और शुरुआती प्रस्ताव के हिसाब से जो PLI scheme की साइज़ हो सकती है वो करीब 9 से 10 हज़ार करोड़ रुपए हो सकती है और साथ ही साथ जो इंसेंटिव्स है वो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी के हिसाब से करीब करीब 20 परसेंट तक होगी। साथ ही साथ शुरुआती पाँच साल तक कंपनियों को इंसेंटिव्स का फ़ायदा मिलेगा, यानी कि जब से वो मैन्युफैक्चरिंग की शुरुआत करेंगे उसके बाद पाँच साल तक उन्हें इंसेंटिव्स का फ़ायदा मिलेगा। सरकार की कोशिश ये है कि 2040 तक जो chemicals इंडस्ट्री की साइज है उसको बढ़ाकर वन ट्रिलियन डॉलर का किया जाए, जो कि इस वक्त करीब करीब 300 बिलियन डॉलर के आसपास है।
ठीक है, शुक्रिया प्रकाश ये सारी अहम जानकारी देने के लिए, जो कि केमिकल इंडस्ट्रीज को पीएलआई स्कीम्स के अंदर वापस से कनेक्ट किया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं।